हां हेलो प्रेंज वेलकम बैक रूमाइचैनल आज मैं आपको गलप्स बनाना बताऊंगी तो इसके लिए मैंने ये कैपरी ले रखी है इसको नीचे से कट कर दिया है उपर के उसट से आपको गलप्स बना बताऊंगी पटा है इसकल करोना वायरस चल रहा है तो लोग वहां निकल रहें, तो गलब्स पहन रहे हैं और जिनके पास नहीं है वो भर में कैसे बनाएं, मैं आज आपको बताऊंगी, उसे बनाना शुरू करते हैं जलिए बनाना सुरू करते हैं, अब मैं पहले इसको रूटा कर लूँगी इस तरह से इसका और यह इसका यह दोन भी हम ऐसे मिला लेंगे इसको इस तरह से खिला के रखेंगे इसको अच्छे तरह से खिला लिया है अब हम इस पर अपना यह उटा हाथ रख लेंगे इस तरह से इसको इस तरह से रख लेंगे और इस पर मार्किंग कर लेंगे किनारे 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 इस तरह से आप तेहां तो पेपर पर हैंड की मार्किंग लेंगे उसको कट करके फिर इसके ओपर रखके निसान लगा सकते हैं और इस तरह से भी निसान लगा सकते हैं उसमार्किंग कर दिया है इसको इस तरह से पकड़ के और इस पे यहां पेशे रखेंगे इस तरह से बदाबर से मिलाके इस तरह से और इस तरह से मैं आपको दिखाती हूँ देखेंडर्स मैंने इस वाल पर भी माम कर लिया है और इसका गाड़ा भी कर दिया इसका निसान आप इसे मसीन से भी सिल सकते हैं आप पेपर रखके सिल सकते हैं और मैं आपको इसे सुई धागे से सिलना बताऊंगी चले फ्रेंड्स शुरू करते हैं सिलन से पहले मैं यहां पर पिल लगा लूगी जाकि कपड़ा दर दर पिले नहीं अच्छी से सिलते बने आप इसको थोड़ी चले पर दो चार पिल लगा करें तो जादा अच्छा रहेगा सिलने में जादा आसानी होगी इस तरह से अब हम इसको यहां से सिलना सुरू करूंगी इस पोने से सिलना सुरू करूंगी आप लग अचले लगारी होगा एक चार फर में पंचलें लेंगे इस तरह से किंयारे पका लेंगे इस तरह से मुझे अचार कि यहां पेर पका यह साथ से आप यह टाकि कीए मैं ठिन है तो हम अगा अगे नहीं कि तर लोग मार्केट से भी ग्लश ले के आरे लेकिन उसको एकी बारा की इस इत्तेमाल कर सकते हो अपको आप जब अचाम सकते हैं तब इसको करके में अप जब तक भक भाए सकते हैं कि आपको को तरीश कि अदाम, अमक्ना करके छुम कि और दाके लाई हैं यहां है burak कि इस तरह से बढ़े कि नो लिए स्ट्राइए 20 स्वच्परायदा कि करके निए अब सूइ को इस तरह इस सब्सक्राइए त इसको आग मजबूत होती है, लेकिस थोड़ा टाइम नगता है, इस तरह थारीख्यसी क्वेचे से अब इसको पीछे से लए, और फिर यहाज पर आंगे निकाले, आसर निकल दिया लेक्तै के पीछे से यह सिलाई कभी नहीं खूलती है बस इसमें थोड़ा टाइम लगता है करें इसको इसी तरीके से सिल्के आपको दिखाते हूं उसको यह से पूरत सिल्लोंगी फिर आपको दिखाते हूं और इसी तरह से यह वाला भी कर लेना है कि अगे पैस मैंने इस पर सिलाई लगा लगा लिए अब इसको काटना काते हैं को कैसे कर दो करेंगे इसको यहां से लग कर लेंगे इसके यहां पर होग्याँ है तो यहीं रही है इसे फराइसे कटिकर लेंगे हैं इस तरह से बाद में हमें यहां पे शिलाइज थोड़ा उपर शुरक्या में से जीदे कटिकर लगा लेने हैं इस तरह से कटिंग करने में असानी होगे तरह से चारी बुल्यों पे इस तरह से लगाले सीधा और फिर इस पी कटिंग कर लेंगे इस थोड़ा असार इंपर जितना इसे फिर्स मैंने इसके कटिंग कर लिया है यहां सपिनी का लेंगे मैं इस फिलकी कर लेंगे इसनी में लेका खरे रीडिर यहां से कटिंग कर लिया किरणगे इसको इस तरह से सेचिदा कर लेना है इस तरह से हैसे आप इसे इसके ले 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 या कोई और भी सामान हो इसको इसको बाहर निकाल देना है इसको सेचिदा कर लिया है और इससे आप देखते हैं इस साइड तरह से आया है इस तरह से लगा दिया है तो मैं इसको आपको पहन के दिखाती हूं इसको पहन रखा है और बहुत आराम जायक है इसको आप चाहिए से हाथ को मुर्तबते हैं इसको कोई दिक्कत में हो रही है और आप इसको दूर्टबते हैं गंदा होने पर और आप हमें कमेंट करके बताएं कि आज का हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा और प्लीज मेरे चैनल को लाइक से रहे हैं सब्सक्राइब करें लोग मिलते हैं रेट वीडियो में टकले बादोस्तों झाल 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 झाल